हेलो दोस्तों, कोरोना के बाद से black fungus का खतरा बढ़ता ही जा रहा है। Black fungus को लेकर के मैंने एक वीडियो भी अपलोड किया था, नीचे आप देख सकते हैं, अभी तक आपने नहीं देखा। black fungus क्यों होता है इसको डिटेल में जानते हैं दोस्तों। लेकिन इससे पहले मैं बता दूं कि वीडियो की भावनाओं में आप खो जाएंगे तो आप चैनल पर नए आए हैं तो नीचे दिए रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ ही bell icon जरूर प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों आपको बता दें कि black fungus होता क्या है। black fungus मुख्य रूप से मिट्टी या हवा में पाए जाते हैं। ये एक फंगल डिजीज़ है। अब कोरोना के बाद जो है black fungus का खतरा बढ़ गया है। जो लोग कोरोना से ठीक हो जा रहे हैं, कोरोना से जो लोग रिकवर हो जा रहे हैं, उन्हें black fungus का खतरा ज़्यादा है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्या ये नॉर्मल इंसान को भी हो सकता है? तो पहले बात करते हैं कि जो लोग कोरोना से ठीक हो जा रहे हैं उनको ये क्यों हो रहा है। कोरोना से ठीक हुए मरीजों में होता क्या है कि कोरोना के इलाज के दौरान उनको काफ़ी ज़्यादा हेवी डोजेस दिए जाते हैं दवाओं के, खास करके स्टेरॉइड्स के। स्टेरॉइड्स के अत्यधिक मात्रा में प्रयोग करने से, ओवर डोजेस से ये black fungus जो है ये साइड इफेक्ट के रूप में फ्लरिश होता है। यानी कि जो black fungus के लक्षण हैं वो स्टेरॉइड्स के ज़्यादा उपयोग करने से आप में आ जाते हैं। अब ये किनको खतरा है? ऑलरेडी जो कोरोना होने से पहले ऑलरेडी जो ज़्यादा मेडिकेशंस पे थे, ज़्यादा मेडिसिन्स लेते थे, जैसे डायबिटिक पेशेंट्स या और इस तरह के पेशेंट्स हैं जो कि ऑलवेज़ उनको दवाई लेनी होती है, ऐसे मरीज़ों को ज़्यादा खतरा है। क्योंकि कोरोना के इलाज के दौरान उनकी इम्यूनिटी जो है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाती है और इम्यूनिटी कमज़ोर होने पे ये black fungus जो है वो ज़्यादा इजीली आपके शरीर में स्प्रेड कर जाते हैं, इंटर कर जाते हैं। तो ऐसे में आपको ध्यान रखना है कि कोरोना के इलाज के दौरान आपको ज़्यादा स्टेरॉइड से बचना भी है। हालांकि ये फैसला करना डॉक्टर्स का भी काम है। डॉक्टर्स को चाहिए कि स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल कम से कम कर सके। बहुत ऐसे कम केसेस हैं जिसमें ये भी पाया गया है कि जिनको Covid नहीं हुआ था उनमें भी black fungus का खतरा है। दोस्तों अब जान लेते हैं कि इसके symptoms क्या हैं। इसके लक्षण की बात करें तो आंखों में सूजन, जलन, किसी भी तरह का रेडनेस या लाली आपके चेहरे पर, या कह सकते हैं कि किसी भी तरह का फेशियल डिस्टॉर्शन, आपका चेहरा बिगड़ जा रहा है या सूजन आ जा रही है, कहीं खुजली हो रही है, तो ये black fungus का symptoms हो सकता है। उसी तरह से शरीर में थकान होना या माइल्ड फीवर, हल्का बुखार होना, गले में खराश भी black fungus का लक्षण है। ये आपको फेफड़े को भी संक्रमित कर सकता है और आपके ब्रेन को भी इफेक्ट कर सकता है। जबकि आंखों में ये black fungus का संक्रमण हो जाए तो आपकी आंखों की रोशनी भी जा सकती है। कई हॉस्पिटल्स में इस तरह की केसेस देखने को मिली है कि black fungus की वजह से उनकी आंखों की रोशनी भी चली गई है। पहले तो आंखों में खुजली होती है, उसके बाद आपकी आंखें लाल हो जाती हैं और उसके बाद धीरे-धीरे करके ये आपके आंखों को इन्फेक्ट कर देता है। तो जब भी आपकी आंखों में इस तरह का कोई भी symptoms नज़र आए तो तुरंत आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। फ़िलहाल Covid की तरह ही black fungus का भी कोई भी कारगर इलाज नहीं है, लेकिन जितना जल्दी अर्ली डिटेक्ट हो जाए, शुरुआती दौर में इसकी पहचान हो जाए तो black fungus से बचा जा सकता है। तो किसी भी तरह का सिम्टम्स आपको नज़र आए, कोई भी लक्षण नज़र आए इससे जुड़ा हुआ जो कि मैंने बताया, तो तुरंत आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप स्वस्थ व्यक्ति भी हैं तो आपको ध्यान देना है, आपको अपने साफ सफाई का ध्यान रखना है, बॉडी को क्लीन रखना है और इम्यूनिटी पावर, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बनाए रखना है। आपको वो चीज़ें लेनी है जिससे आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़ती है। विटामिन, सप्लीमेंट्स या मिनरल्स की दवाइयों का आप यूज़ कर सकते हैं, अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रांग बना सकते हैं, जिससे black fungus का खतरा आपको कम से कम हो। हाल कई राज्यों में black fungus के केसेस आ रहे हैं। अभी Covid से हम लोग उबर भी नहीं पाए थे कि black fungus का जो खतरा है वो हमारे देश में मंडराने लगा है। डॉक्टर्स काफ़ी चिंतित हैं और मीडिया में भी ये तमाम खबरें चलाई जा रही हैं। Black fungus को लेकर के काफ़ी हाहाकार मचा हुआ है। ऐसे में इसके लिए कोई भी पुख्ता दवा नहीं है। फिलहाल एंटीवायरल कुछ ड्रग्स हैं, उन्हीं को शुरू-शुरू में black fungus के केस में दिया जाता है इससे बचने के लिए। जैसे इसकी शुरुआत हो दोस्तों, आपको तुरंत ही डॉक्टर को कंसल्ट करना है और डॉक्टर को बताना है। तो कैसा लगा ये वीडियो? हेल्थ से जुड़े हुए इसी तरह के टॉपिक्स देखने के लिए, इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। और नए हैं तो वंस अगेन आपको बता दूं, रेड बटन पे क्लिक करके आपको कर देना है सब्सक्राइब और साथ ही bell icon प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक, तब तक आप अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें। जय हिंद।